So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के बारे में। So guys, Indian Oil Corporation Limited यहाँ पर अगर देखें ख़राब रिजल्ट्स के बाद स्टॉक यहाँ पर बैक टू बैक गिरावट देता हुआ नज़र आ रहा है। बट गाइस वही अगर देखें गिरावट के बावजूद कई सारे एनालिस्ट, कई सारे बड़े फर्म्स इसमें पॉजिटिव है। और गाइस इसी से रिलेटेड चार बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर आ रही है शेयर होल्डर्स के लिए, काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है। सो गाइस अगर आप अभी भी स्टॉक में होल्ड करके आपने रखा हुआ है तो बिल्कुल ये वीडियो एंड तक देखना। और गाइस अगर आप खरीदने की सोच रहे हो तो बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आईओसी में एक बड़ा सपोर्ट ये लेता हुआ नज़र आ सकता है। और हाल ही में इसने एक इन्वेस्टमेंट भी किया हुआ है, कई बड़े प्रोजेक्ट्स में ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुका है। और हाल ही में आज ही के दिन यहाँ पर एक इसने एक कंपनी है उसमें भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखो और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड यहाँ पर बैक टू बैक गिर रहा है, एक रुपये तीस पैसे तक की गिरावट आज इसने बताई है। 1.63% के बेसिस पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी 78.50 रुपीज़ के प्राइस पे। और वही अगर देखें लास्ट फाइव डेज़ में स्टॉक काफ़ी हद तक गिर चुका है, यहाँ पर काफ़ी हद तक फॉल देखने को मिला है। और स्टॉक में अगर देखा जाए तीन रुपये साठ पैसे तक की गिरावट है four point thirty eight percent के बेसिस पे। सिक्स मंथ में भी अगर हम देखें तो यहाँ पर सेवन पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड ये शेयर में बढ़त आपको देखने को मिलेगी। और कल जिस लेवल के बारे में हमने बात किया था वही अगर देखें तो बिल्कुल एक बड़ा सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है, बड़े सपोर्ट ब्रेक होता है तो कंटिन्यू इसमें फॉल आ सकता है। और लग, लग रहा है हमें कि ये कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर लेवल पे, इस पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट लेगा। मैं फिर से यहाँ पर एक रेड लाइन यहाँ पर बना देता हूँ। यहाँ पर गैस आप देख सकते हो इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे सपोर्ट ले सकता है, क्योंकि यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया है तो यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाएगा। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है क्योंकि हर दिन लेवल क्रिएट होते हैं। और यहाँ पर अगर देखें एक बड़ी कंपनी है जिसे आप जानते ही होंगे आईओएन, बिल्कुल एक एक्सचेंज शेयर्स हैं। यहाँ पर अगर देखें ऑयल सेक्टर का एक्सचेंज हम इसे कह सकते हैं। और यहाँ पर अगर देखें ये बिल्कुल तेरह परसेंट आज बढ़ गया गैस, तेरह परसेंट तक की बढ़त हमें देखने को आज इसमें मिली है। क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो इसे इसने जीता है एक प्रोजेक्ट। यहाँ पर अगर देखें तो आईओसी की ओर से एक प्रोजेक्ट इसे दिया गया, यहाँ पर पैसा इन्हें दिया गया लगभग अगर देखें सात सौ छब्बीस करोड़, सात सौ छब्बीस पॉइंट तेरह करोड़ के अराउंड का। और बिल्कुल गैस इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की ओर से दिया गया है। और इसके बाद अगर देखें स्टॉक का जो प्राइस है वो बढ़ता गया, तेरह रुपये के तेरह परसेंट के आसपास ये बढ़ गया। और वही अगर देखें इसने क्लोजिंग दी दो हज़ार छः सौ चौरानवे रुपये पचासी पैसे के लेवल पे। और बिल्कुल गाइस यहाँ पर सात सौ छब्बीस करोड़ का यहाँ पर प्रोजेक्ट है। और ये प्रोजेक्ट किस चीज़ पे बेस्ड है यहाँ पर अगर देखिए water treatment and environment solution firm के लिए यहाँ पर ये प्रोजेक्ट है, एक चीज़ देखने को मिल रही है। तो बिल्कुल आयोन में यहाँ पर उन्होंने आयोन को पैसा दिया है। और वही अगर देखें बजट 2023 में क्या चीज़ निकल के आ रही है, state run O M C receive, यहाँ पर अगर देखें गए स्टेट रन की जो भी ऑयल कंपनीज़ है यहाँ पर उन्हें दिया गया है लगभग तीस हज़ार करोड़ कैपिटल सपोर्ट यहाँ पर उनको दिया गया है। यहाँ पर हालांकि बड़ा, बड़ा, बड़ी डिमांड इन्होंने की थी। यहाँ पर अगर देखिए कई बड़े उन्हें लॉसेस भी हुए थे, लगभग अगर देखिए सत्ताईस हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ के लॉसेस हुए थे। उसके बावजूद यहाँ पर अगर देखें तो ये काफ़ी बड़ा यहाँ पर कम सपोर्ट हम इसे मानेंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें जो है ओ एम सीज जो कंपनीज़ है उन्होंने यहाँ पर डिमांड की थी कि उन्हें साठ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का यहाँ पर अब पैसा मिले, बट यहाँ पर तीस हज़ार करोड़ का दिया गया है। कहीं ना कहीं अगर देखेगा इस गवर्नमेंट बेस्ड कंपनी है, कहीं ना कहीं सॉल्यूशन निकलेगा और यहाँ पर देखेंगे आगे क्या होता है। सो यहाँ पर दो अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है और दो न्यूज़ तो हमने देख ली गए, ये थर्ड और फोर्थ न्यूज़ आपके सामने ही है कि यहाँ पर अगर देखें जो अब यहाँ पर बाय कॉल दिया जा रहा है मोतीलाल ओसवाल की ओर से आईओसी में, और ये कॉल अगर देखें तो नाइन्टी एट रुपीज़ तक यहाँ पर टारगेट है मोतीलाल ओसवाल की ओर से, एक पॉजिटिव न्यूज़ है। और वही अगर देखें आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने कहा है कि आप होल्ड रख सकते हो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन को, क्योंकि ये फिर से नाइन्टी रुपीज़ के अक्रॉस जा सकता है। सो यहाँ पर पहले भी अगर देखें मोतीलाल ओसवाल ने नाइन्टी एट रुपीज़ का टारगेट पहले भी दिया था, उन्होंने यही टारगेट रिवाइज़ किया है। एम के ग्लोबल ने एटी फाइव का टारगेट दिया, संजीव भसीन ने एटी फाइव का टारगेट दिया। कई बड़े फर्म्स ऐसे हैं जिन्होंने टारगेट दिए हैं, काफ़ी बड़े बड़े एम के ग्लोबल जैसे फर्म ने। और ये कुछ चार पॉजिटिव न्यूज़ थी जो हमने डिस्कस की। और गाइस बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे एक करोड़ से भी ज़्यादा की डिलीवरी स्टॉक में उठाई गई है आज के दिन भी। और कल के दिन अगर देखें दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू और कम्युनिटी डिलीवरी एक करोड़, और बिल्कुल यहाँ पर हाई वॉल्यूम के साथ शेयर्स में यहाँ पर खरीदारी हो रही है। और आईओसी की जो नेट सेल्स है उसमें भी हमें बढ़त देखने को मिली, लगभग अगर देखिए forty point five percent year on year पे बढ़ा, बढ़ा है कंसोलिडेटेड नेट सेल्स हैं। और स्टैंडर्ड नेट सेल्स की अगर बात करें thirty six point eight percent year on year basis पे बढ़ा है, तो ये चीज़ आपको देख लेनी चाहिए। और जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं वो अगर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो गैस सेवेंटी वन परसेंट लोग स्टॉक में पॉजिटिव आपको नजर आएंगे, जिसमें आप देखो सिक्सटी एट परसेंट लोग हैं बाय करने के लिए कहने वाले, ट्वेंटी नाइन परसेंट लोग हैं इसमें सेल करने के लिए कहने वाले और थ्री परसेंट लोग हैं इसमें होल्ड करने के लिए कहने वाले। अब बात कर लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स की। सो गाइस लेवल्स आपके सामने हैं, यहाँ पर अगर देखें बिल्कुल एक falling wedge type pattern create हो रहा है। कल के दिन या तो इसमें ब्रेकआउट मिलेगा या फिर शेयर में फिर से डाउनफॉल आ सकता है। डाउनफॉल अगर आना हो तो पहले इसे इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा जहाँ पर ये आज सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। अगर ये सपोर्ट ले लेता है यहाँ से तो ये ऊपर की ओर इस पर्टिकुलर लाइन को ब्रेक करेगा। अगर ब्रेकडाउन आता है तो बिल्कुल यहाँ से एक फॉल क्रिएट हो सकता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सो यहाँ पर फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न है, यहाँ पर एक सपोर्ट है, यहाँ पर फिर इसने सपोर्ट लिया, तो बिल्कुल हमें यहाँ पर मिल गए हैं एक सपोर्ट लेवल। ऊपर से हमारे पास है रिजेक्शन लेवल, जहाँ से इस पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शंस मिले हैं।
तो अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते स्टॉक में अगर ऊपर की ओर ब्रेकआउट हमें मिलता है, सो गाइस यहाँ पर ध्यान रखना, ऊपर की ओर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में एक अच्छी बढ़त आएंगी, एटी थ्री रुपीज़ के अराउंड के लेवल्स इसमें इसी तरीके से अचीव हो सकते हैं। सो वही आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। सो यहाँ पर अगर देखें, जैसे मैंने आगे बत-, आपको बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में कि स्टॉक में एक बड़ा सपोर्ट लेता हुआ ये नज़र आ सकता है, बट पहले अगर देखें गिरावट इसमें काफ़ी तगड़ी आई है। यहाँ पर इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स को इसने ब्रेक किया है। यहाँ पर अगर देखें head and shoulder type pattern दिखता है अगर ध्यान से देखोगे तो। उसके बाद ब्रेकडाउन आया, बिल्कुल शेयर नीचे आ रहा है। बट यहाँ पर मैंने एक चीज़ पहले भी क्लियर की थी, अ, सब गिरावट के बाद इसमें यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल है। बट गाइज यहाँ पर अगर देखें काफ़ी हद तक ये नीचे आ चुका है, तो देखना होगा आगे क्या होता है। ये यही से रिवर्सल लगाता है या फिर इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करता है नीचे की ओर और यहाँ से डाउन आता है, तो देखना होगा कितना डाउन आता है ये शेयर। वही आप देखो वन वीक के टाइम फ्रेम पर भी, तो यहाँ पर एक ट्रेड लाइन अगर बनाए तो बिल्कुल ये सपोर्ट लेता हुआ दिख सकता है हमें, या फिर इस ट्रेड लाइन को ब्रेक करते हुए नीचे आता हुआ दिख सकता है। तो यहाँ पर अगर नीचे अगर आता है तो ये सिक्सटी फाइव रुपीज़ के अराउंड तक की गिरावट बता सकता है। ऊपर से अगर देखें कई बार रिजेक्शंस हैं, नीचे से अगर देखें सपोर्ट है स्टॉक में, यहाँ से रिजेक्शन मिला था, यहाँ से रिजेक्शन मिला था, यहाँ से सपोर्ट था, यहाँ से सपोर्ट था, यहाँ से सपोर्ट था और यहाँ से भी हमें मिला एक रिजेक्शन। तो गाइस यहाँ पर रिजेक्शन है, अगर देखें तो यहाँ से गिरावट काफ़ी हद तक भी आ सकती है, या फिर इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करता है तो कई बड़े फर्म्स ने जो टारगेट दिया, नाइन्टी रुपीज़ का टारगेट आई सी आई सी आई की ओर दिया, दिया गया और नाइन्टी एट रुपीज़ का टारगेट ब्रेक होता है तो यहाँ पर ये लेवल ब्रेक होता है तो वहाँ तक भी ये जा सकता है। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। बड़े टाइम फ्रेम पर हमारा टारगेट क्लियर है वन फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड का, क्योंकि यहाँ से अगर देखिए इसी लेवल से गिरा था, यहाँ से भी गिरा था, ब्रेकआउट मिला है, अपसाइड डाउन मोमेंटम है और यहीं से ऊपर की ओर जा सकता है। I hope guys आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना। Thank you.